Hey guys, Vivo जल्दी इंडिया में लौंच करने वाला है अपनी X50 सिरीज तो guys मैंने पहले वीडियो अपलोड की हुई है Vivo X50 के बारे में तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले है Vivo X50 Pro and Vivo X50 Pro Plus के बारे में तो आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं इन दोनों फोन के बीच में डिफ्रेंज, इनकी सेमिलारिटीज, एंड का प्रैस और इनकी रिलीज डेट साथ है आपको मिलने वाले है 8 mm की ठीकनाज, तो इसका फ्रेम होगा, इसका फ्रेम होगा अलमीनियम का, तो इन दोनों फोन में आपको एकदम सिमिलर डिस्पले मिलेगी, बत एक रिफ्रेंज होगा, और वह होगा इनके रिफ्रेश रेट का, तो Vivo X50 Pro में आपको मिलते है 90 120Hz की रिफ्रेश रेट वाले डिस्पले, जबकि Vivo X50 Pro Plus में आपको मिलते है 120Hz की रिफ्रेश रेश रेट वाले डिस्पले, और यह 120 रिफ्रेश रेट अब तक का फोन मिलने वाला सबसे ज़्याद रिफ्रेश रेट है, साथी स्क्रीन का साइज होगा 6.56 इंचिस का, और इ इसमें आपको एज डिस्पले मिलने वाली है, या फिर एक कर्व डिस्पले आपको इस फोन में मिल जाती है, और यह बात इसके उपर्डिंग सिस्टम के तो इसमें आपको मिलने वाला है Android 10, साथी इसमें आपको मिलेगा Funtouch 10.0, बट गाइज, इस फोन के लिए Vivo ने Funtouch 11 इसमें भी रिलीज किया है, जिसका आपको जल्दी अपडेट मिलने वाला है, तो बात आते हैं कि प्रोसेसर की, तो दोने फोन में आपको अलग-अलग प्रोसेसर मिलने वाला है, तो Vivo X50 Pro में आपको मिलने वाला है Qualcomm Snapdragon 765, जो कि 5G भी सपोर्ट करता है, साथी GPU आपको मिल इसमें आपको मिलने वाला है, तो यह बात Vivo X50 Pro Plus की, तो इसमें आपको मिलने वाला है Qualcomm Snapdragon 865, साथी सबसे latest GPU भी आपको इसमें मिलने वाला है, जो कि यह ए Adeno 650 का, तो guys Vivo X50 की स्रीज में सबसे अच्छी फोर्मेंस आपको देगा Vivo X50 Pro Plus, तो बढ़ते हैं इन दोनों फो प्लस 8GB RAM, और Vivo X50 Pro Plus में आपको एक variant मिलेगा, जो कि होगा, तो 56GB Internet Storage प्लस 8GB RAM, साथी दोनों फोन में आपको यूनिफर्स फासी स्टोरेजर सब्से भी मिल जाता है, तो बढ़ते हैं दोनों फोन के कैमराज की और, तो Vivo X50 Pro में आपको मिलने वाला है Quad Cam Setup याने के चार कै कैमरा आपको मिल जाते हैं, जो कि होंगे, 48MP wide-angle camera, 8MP periscope telephoto lens वाला camera, 30MP portrait camera, 8MP ultra wide-angle camera, जो कि 4K video record कर सकता है 30fps, जबकि Vivo X50 Pro Plus में आपको मिलने वाला है, 50MP wide-angle camera, 8MP telephoto lens camera, 30MP portrait camera, 48MP ultra wide-angle camera, और 8MP ultra wide-angle camera, और एक camera रिकोड कर सकता है 4K video at 30fps, साथी इन दोने camera में आपको मिलने वाली है, dual LED, dual tone flash, HDR and paranormal जैसे future, साथी यहाँ पर आता है इन दोने phone के एक plus point, इसमें आपको 3.5mm audio jack भी मिल जाता है, जो कि आजकर flash mobiles में काफी कम मिलता है, और साथी आपको यहाँ पर मिल जाता है, under display fingerprint sensor, तो लाच में बात करते हैं, इनकी battery के बारे में, तो दोनों इन फोन में आपको मिलने वाली है, 4315mAh की non-remover battery, और यहाँ पर fast charging का difference भी दोनों फोन में ओने वाला है, तो VOX50 Pro में आपको मिलता है, fast charging 33Watt की, जबकि VOX50 Pro Plus में आपको मिलते है, fast charging 44Watt की, तो बसकर यहाँ पर इन दोनों फोन का comparison and differentiation खतम होता है, साथी में, इनकी specifications भी यहाँ पर खतम हो जाती है, बात करते हैं कि price and release की, so guys, VOX50 Pro का, जो base variant है, यानि की 8GB plus 128GB वाला variant है, उसका price होगा about 37,000 Indian रूपीज, but sadly guys, VOX50 Pro के price के बारे मां भी तक कोई information नहीं आई, तो guys, VOX50 Pro में आपको मिलता है, Snapdragon 865, जो की सबसे latest processor है, यानिकि व VOX50 Pro and VOX50 Pro Plus के बीच में, काभी बड़ा बराज difference आपको मिलने वाला है, तो बस guys, इस वीडियो में इतने, अगर आपको वीडियो चले ही हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो को लाइक कर देना, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए gadget के साथ, जब तक क तर्णने टिक चिए और बाए तra चैनल कर दो आपको को साथ, जा दिक टीक टेक चीर के में वयानने, काई बड़ावय को तद तक प्सक्राइब।